Rohit Shetty की film सर्कस के पहले दिन के कलेक्शंस आ चुके हैं और इस film के कलेक्शंस को देखकर कहा जा सकता है कि जहां एक तरफ रोहित शेट्टी की फिल्में कलेक्शंस के मामले में रिकॉर्ड तोड़ती है, वहीं film सर्कस के कलेक्शंस ने दिल तोड़ दिया है। बहुत ही डिसअपॉइंटिंग कलेक्शंस हुए हैं सर्कस film के पहले दिन। आपको बता दें कि जहां एक तरफ ट्रेड एक्सपर्ट्स मानकर चल रहे थे कि film पहले दिन 12 से 15 करोड़ के बीच में आराम से कमा लेगी, ये film 3 करोड़ से ज़्यादा नहीं कर पाई है। 3.16 CR opening day collections हुए हैं सर्कस film के। रोहित शेट्टी जैसा डायरेक्टर, इतनी बड़ी स्टार कास्ट, रणवीर सिंह के डबल रोल और कॉमेडी के लिए जाने जाने वाले रोहित शेट्टी की film का ये कलेक्शन वाकई में दिल तोड़ देने वाला है। अगर रोहित शेट्टी की पिछली कुछ फिल्मों की बात करें तो रणवीर सिंह के साथ ही रोहित शेट्टी ने बनाई थी film सिम्बा। 2018 में इस film को रिलीज किया गया था और ये film पहले दिन 20.72 सीआर कमा चुकी थी। बात करें रोहित शेट्टी की लास्ट film जो उन्होंने akshay kumar के साथ बनाई थी, सूर्यवंशी film. इस film को रोहित शेट्टी ने दिवाली के टाइम पर 2021 में रिलीज किया था और इस film का ओपनिंग डे कलेक्शन था 26.21 सीआर। तो रोहित शेट्टी का जहां नाम जुड़ता है वहां पर 15 करोड़ के नीचे बात ही नहीं होती है। वहीं सर्कस film का पहले दिन का ये जो कलेक्शन आया है ये वाकई में डिसअपॉइंटिंग है, दिल तोड़ देने वाला है। और रोहित शेट्टी जैसे डायरेक्टर की फिल्में अगर नहीं चल रही है तो कह सकते हैं कि वाकई में बॉलीवुड इंडस्ट्री का ये खराब दौर है।